तो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। बच्चों, आज का जो सेशन है वो बहुत ही डिमांडिंग था, काफ़ी बच्चों के मेरे पास मैसेज आ रहे थे, ठीक है? तो बच्चे के जो बहुत सारे डाउट्स थे इन stress strain diagram, जो stress strain diagram जो आपका होता है, ठीक है, जो हम बनाते हैं, उसमें उससे रिलेटेड जो है बहुत सारे बच्चों के डाउट्स थे। तो बच्चे कह रहे थे कि सर डाउट एक वीडियो बनाइए स्ट्रेस डायग्राम पे, ताकि जो है हमारे और साथ में इंटरव्यू के लिए हेल्प हो। जो बच्चे थे ज़्यादातर इंटरव्यू वाले थे, जिनका एन पी सी I L का इंटरव्यू वाला है अभी। तो देखते हैं किस तरह से ये डायग्राम आपका होता है, ठीक है, और क्या-क्या हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, ठीक है, क्या-क्या हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहली बात है कि इस डायग्राम पहले हमें इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। एक तो हम पहले सबसे पहले इसमें पढ़ने वाले हैं कि क्या-क्या हमें चीज़ें पता लगने वाली है इसमें पढ़ने के बाद। पहला ये है why not load versus curve, ठीक है, हम स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन कर्व ही क्यों ड्रॉ करते हैं, लोड वर्सेस डिफॉर्मेशन कर्व क्यों ड्रॉ नहीं करते, पहला क्वेश्चन ये। दूसरा क्वेश्चन है why yield strength is taken at lower yield point. Yield strength जब भी हम लेते हैं वो हम हमेशा लोअर यील्ड पॉइंट पे लेते हैं, क्यों? दूसरा आपका how to calculate yield strength for the material for which there is no clearly defined yield. भाई ऐसे मटेरियल जिनमें क्लियरली डिफाइंड यील्ड पॉइंट नहीं होता, उनमें हम किस तरह से यील्ड स्ट्रेंथ कैलकुलेट करते हैं। इसके अलावा why we always draw engineering stress strain diagram and not true stress. जब भी आपको कहा जाएगा कि stress strain diagram बनाइए, आप सीधा सीधा इंजीनियरिंग जो stress strain diagram होता है वो बनाएंगे, ट्रू कभी नहीं बनाते हैं। वाई, क्या रीजन है? अगला है does yield point exist in brittle material. क्या ब्रिटल मटेरियल में यील्ड पॉइंट एग्जिस्ट करता है? ठीक है, इस तरह के हमारे कुछ कॉमन डाउट्स हैं, कुछ कॉमन, कॉमन क्वेश्चंस हैं जो कि हमें है आज के इस सेशन में हमें टैकल करने हैं, हमें देखने हैं कि किस तरह से आपका यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा और क्या देखेंगे बच्चों हम, इसके अलावा भी एक दो पॉइंट अगर हमें बीच में जैसे जैसे दिखेंगे तो हम उसको ऐड करते जाएंगे, ठीक है। चलिए करते हैं इस वीडियो को अब शुरू। ये पेज हम छोड़ देते हैं ताकि कुछ एक्स्ट्रा जो पॉइंट्स हमारे होंगे वो हम यहाँ लिखते जाएंगे, ठीक है। एक पेज हम छोड़ रहे हैं ये वाला बीच वाला, ठीक है, ताकि कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स जो भी आएंगे लिखेंगे कि क्या क्या हम यहाँ से ड्रॉ कर सकते हैं, जो ड्यूरिंग द एक्सप्लेनेशन हमें पता लगेगा, ठीक है। पहली बात होती है कि स्ट्रेस और स्ट्रेन क्या चीज़ है। सब स्ट्रेस आपको पता है resisting force per unit area, resisting force per unit area and the change in length upon original length, ठीक है। अभी हम जो भी ये बताएंगे आपको पहले हम बताएंगे, हाँ पहले हम बताएंगे सबसे पहले अगर हमने क्या किया कि हम एक मशीन होती है यूनिवर्सल टेंसाइल, यूटीएम एक मशीन होती है, हम टेंसाइल टेस्ट करते हैं, ठीक है, यूनिवर्सल टेंसाइल मशीन, शायद I am not exactly getting the full form, universal tensile machine शायद यही है यूनिवर्सल। तो यूटीएम पे हम क्या है टेंसाइल टेस्ट करते हैं। टेंसाइल टेस्ट जब करते हैं तो हमारे पास क्या होता है, स्पेसिमेन होता है, ठीक। वो स्पेसिमेन क्या होता है बच्चों, तरह से हमारे पास स्पेसिमेन, थोड़ा सा आप सब्र रखिए, आज का जो सेशन बहुत ही शानदार होगा बच्चों, बहुत ही मज़ा आने वाला आज के सेशन का। आपका कुछ स्पेसिमेन होता है, क्या करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे दो पॉइंट होते हैं, के बीच की लेंथ होती है हम बोलते हैं एल, जिसको क्या बोलते हैं gauge gauge length, gauge length आपकी। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो नियर जहाँ पे जो, जो जहाँ पे आपके लोड एक्ट कर रहे हैं, जरूरी नहीं है कि आपका लोड सेंट्रोइड पे एक्ट, और जो यहाँ पे जो एक्ट कर रहे हैं इसमें क्या होता है कि there may be some localised, ठीक है, जिसके कारण आपको क्या है करेक्ट इन्फॉर्मेशन ना मिले। इसलिए हम क्या करते हैं, यहाँ से कुछ दूर हम ये अज्यूम करते हैं, यहाँ से कुछ थोड़ा सा दूर जो सब जो हमारे पास जो पॉइंट्स है, जहाँ पे एंड पॉइंट्स है, एंड से कुछ दूर पे आपका जो है स्ट्रेस का जो डिस्ट्रीब्यूशन वो यूनिफॉर्म होता है, ठीक है। इसलिए हम इन दो पॉइंट के बीच में क्लियर हो गई बात। अब हम यूटीएम पे करते हैं, हम इस पे लगाते हैं लोड। कौन सा लोड भाई? टेंसाइल लोड। लोड इस पे लगा रहे हैं। टेंसाइल लोड जब मशीन से लगाते हैं वो क्या होता है, धीरे धीरे ग्रेजुअली अप्लाइड लोड होता है, ठीक है, धीरे धीरे आपका बढ़ता है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, स्ट्रेस क्या है भाई आपका? स्ट्रेस आप जानते हैं लोड पर यूनिट स्ट्रेस क्या है आपका, स्ट्रेस सिग्मा से डिनोट करते हैं, जो है आपका रेजिस्टिंग फोर्स पर यूनिट। क्या होता है आपका स्ट्रेन, आप जानते हैं स्ट्रेन आपका होता है अपॉन ऑरिजिन। क्लियर हो गई बात इतनी, चेंज इन लेंथ अपॉन, ठीक है। अच्छा जी, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है। अब बात आती है सबसे पहली बात कि हम stress strain diagram बनाते हैं, लेकिन लोड भाई लोड हम लगा रहे हैं, हमें क्या मिल रहा है यहाँ से, डायग्राम से हमें क्या मिल रहा है? पहली बात ये, ये डायग्राम हमें क्या दे रहा है, डायग्राम हमें क्या दिखा रहा है, हमें दे रहा है एफ, तो जितना पी लोड लगा, ठीक है, पी यहाँ पे लोड लगा और पी के बराबर का जो इसमें रेजिस्टिंग फोर्स प्रोड्यूस हुआ that is F, resisting internal, internal resisting फोर्स, और वो किसके बराबर है, पी के। ना आपने लोड लगाया उसी के, क्लियर। अब क्या हुआ, क्या क्या इसमें एक तो ये, एक तो हमें पी का पता चल रहा है, पी के बराबर एफ है, पी और एफ हमें पता चल रहा है, एक तो ये पता चल रहा है। दूसरा क्या पता चल रहा है भाई, चेंज इन लेंथ हमें यहाँ से पता चल रहा है। लेंथ यहाँ पे स्ट्रेन गेजेस आपके होते हैं जो कि आपके क्या है कैलकुलेट करते हैं क्या चेंज इन लेंथ, यहाँ से आपकी चेंज इन लेंथ आपको पता लग गई। जब आपको load and deformation, change in length क्या होती है भाई, डिफॉर्मेशन क्या है, ये लोड है आपका, लोड एंड डिफॉर्मेशन अगर आपसे आपको दिख रहा है तो फिर हम लोड वर्सेस डिफॉर्मेशन कर्व क्यों नहीं, स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन कर्व ही क्यों बनाते हैं? तो बेटा उसका सिंपल फंडा है, अगर आप इस स्पेसिमेन, स्पेसिमेन मैंने कहा सपोज ये किसी पर्टिकुलर ए मटेरियल का बना हुआ है, ठीक है। अब अगर इस स्पेसिमेन के लिए आप लोड वर्सेस डिफॉर्मेशन कर्व बनाओगे, वो कर्व आपका सिर्फ और सिर्फ इस स्पेसिमेन पर्टिकुलर स्पेसिमेन है, कोई पर्टिकुलर डायमेंशन होगी, ठीक है। मैंने कहा कि इसकी जो लेंथ है, सपोज इसकी लेंथ है, अ, फिफ्टी टू एम एम, ऐसे कुछ फोर्टी एट या फिफ्टी टू एम एम के बीच में स्पेसिमेन जो हमारा होता है स्टैंडर्ड वो रखा जाता है। सपोज मैंने कहा डायमीटर है, डायमीटर मुझे नहीं पता एग्जैक्टली कितना होता है, मैंने कहा सपोज टेन एम एम, सपोज के लिए मैं सपोज इस तरह की ये, इसका मतलब लोड वर्सेस डिफॉर्मेशन अगर आप कर्व बनाओगे तो वो जो वैलिड होगा पूरा कर्व वो इस पर्टिकुलर जो डायमेंशन का स्पेसिफिक डायमेंशन, क्लियर। लेकिन हम एक ऐसा कर्व चाहते हैं कि हमने किसी मटेरियल को टेस्ट किया यूटीएम पे, ठीक है, वो हमने बोला कि कुछ हमने कोई पर्टिकुलर स्पेसिफिकेशन उसकी रखी, कुछ डायमेंशन स्टैंडर्ड हमने एक स्पेसिमेन बनाया और उसके लिए हमने उसको टेस्ट किया, ठीक है, किसी मटेरियल का बना था, ठीक है, और हमने बोला कि हमें एक ऐसा कर्व मिल जाए कि हम स्पेसिमेन के डायमेंशंस को चेंज कर दे, लेकिन जो भी रिजल्ट्स हैं उनमें किसी तरह का चेंज ना आए, समझ गए। मतलब स्पेसिमेन इतना है, इसको मैं अगर चेंज कर दूं, लेंथ को मैं बावन से हंड्रेड कर दूं, इसको मैं दस से पंद्रह कर दूं, तो उस केस में भी जो भी हमारे पास रिजल्ट्स आने वाले हैं वो चेंज ना हो। इसका मतलब है कि उस केस में क्या होगा, आपका जो वो कर्व होगा वो आपको क्या है, मटेरियल की इंफॉर्मेशन देगा, ना कि स्पेसिमेन। क्यों? क्योंकि स्पेसिमेन के डायमेंशन चेंज करोगे तो रिजल्ट्स भी चेंज हो सकते हैं, ठीक। अगर आपका पी इंटू डेल्टा कर्व है आपका लोड एंड डिफॉर्मेशन कर्व, लेकिन आपका जो stress strain curve है वो क्या होता है, वो मटेरियल की इंफॉर्मेशन देता है। अगर मटेरियल की इंफॉर्मेशन है, स्पेसिमेन का साइज आप कुछ भी रख दें, मटेरियल की इंफॉर्मेशन जो है आपके हर साइज की वैलिड होगी, क्लियर है। इसलिए हम लोड वर्सेस डिफॉर्मेशन का ना बना के स्ट्रेस स्ट्रेन का बनाते हैं। उसके बाद स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व कैसे दिखाता है भाई मटेरियल की प्रॉपर्टी को, यहाँ पे देखिए स्ट्रेस होता क्या है, resisting force, resisting force per unit area, मतलब कि यूनिट एरिया पे कितना रेजिस्टिंग डेवलप हो रहा है, क्लियर है। अब स्पेसिमेन के डायमेंशन कुछ भी हो, ठीक है, इसका एरिया मैंने कहा सपोज पचास, सॉरी मैंने कहा थर्टी एम एम स्क्वायर इसका एरिया है, सपोज के लिए मैंने बोला थर्टी एम एम स्क्वायर एरिया है, ठीक है। लेकिन हमें थर्टी एम एम स्क्वायर से कोई लेने देना है नहीं है, क्यों? क्योंकि स्ट्रेस क्या है, पर यूनिट एरिया, भाई इसके यूनिट एरिया पे कि कितना ये स्ट्रेस डेवलप कर पा रहा है, कितना रेजिस्टिव फोर्स यूनिट एरिया पे डेवलप कर पा रहा है। इसका मतलब अब हमें स्पेसिमेन का एरिया कुछ भी हो हमें पता लग जाएगा कि क्या इसके में स्ट्रेस, ठीक है। दूसरी बात स्ट्रेन तो अभी और क्लियरली समझाएंगे जब हम स्ट्रेंथ को पढ़ेंगे। देखो हमें मेन मुद्दा स्ट्रेस से नहीं, स्ट्रेस की उस वैल्यू से है जो हमें स्ट्रेंथ बताता है, ठीक है। अब आते हैं स्ट्रेन पे। भैया आप बोलेंगे कि भैया अगर आपने कोई लोड लगाया है, ठीक है, और उसमें एल उसके ओरिजिनल लेंथ थी और उसमें चेंज डेल्टा एल हुआ, ठीक है, ये तो पर्टिकुलर इस स्पेसिमेन की है, ठीक है। अगर मैं एल ओरिजिनल लेंथ चेंज कर दूं, क्या आपका डेल्टा एल चेंज हो जाएगा, क्या आपका स्ट्रेन चेंज हो जाएगा? हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब डेल्टा एल आपका चेंज हो जाएगा। इसके लिए अगर आप ओरिजिनल लेंथ चेंज कर दोगे तो डेल्टा एल आपका चेंज हो जाएगा। लेकिन मुझे ये सच चाहिए, मुझे एक ऐसा कर्व चाहिए कि जो मुझे क्या बताए, मुझे क्या बताए कि मुझे मटेरियल के बारे में बताए कि मटेरियल में क्या चेंजेस आने वाले हैं। इसका मतलब है अगर हम इसको क्या है यूनिट लेंथ, डिफॉर्मेशन को हम यूनिट लेंथ पे लेते हैं, आपकी लेंथ आप सौ रखो, डेढ़ सौ रखो, आपने कहा स्ट्रेन कितना है, आपने कहा स्ट्रेन कितना है एक्स है, स्ट्रेन है एक्स, ठीक है। अब ये एक्स स्ट्रेन किस पे रहेगा, ये आपका delta L upon L naught किस पे, पहली कंडीशन में भी रहेगा delta L upon L naught condition. मतलब आप स्पेसिमेन के लिए एल और एल नॉट ओरिजिनल लेंथ आप चेंज कर दो, साथ में डेल आपका चेंज हो जाएगा, लेकिन स्ट्रेन आपका वही रहने वाला। मतलब ये क्या है, अब ये मटेरियल के बारे में आपको इन्फॉर्म क्लियर, इसीलिए हम लोड वर्सेस डिफॉर्मेशन कर्व ना बना के स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन कर्व बनाते हैं। पहली बात हो चुकी है आपकी डिस्कस। क्लियर। अब आते हैं दूसरी बात पे। दूसरी बात क्या है भाई हमारी, दूसरी बात ये कि why yield strength is taken. चलो ठीक है, अब शुरू करते हैं। हाँ हाँ, जो इंपॉर्टेंट एक पॉइंट था वो ये था कि why always draw the epsilon curve curve for mild steel. Mild steel आपको जब भी आप कहेंगे, कभी भी आपके पास जैसे क्वेश्चन आ गया कि भैया स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व आप ड्रॉ करिए, या आप आपसे पूछा, तो डेफिनेटली आप हमेशा क्या है माइल्ड स्टील का ही, माइल्ड माइल्ड स्टील का ही आप कर्व ड्रॉ करते हैं। क्या कारण है उसका? कारण सिंपल है बच्चों। कारण क्या है कि माइल्ड स्टील के लिए पहले मैं ड्रॉ कर लेता हूं, फिर आपको बताता हूं क्या उसका रीजन है। ये आपका रहा स्ट्रेस, ये रहा स्ट्रेन एंड दिस, क्लियर। अगर मैं कर्व ड्रॉ करूं माइल्ड स्टील, ठीक है, कुछ एक रफ कर्व मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इस पे क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे हम कुछ पॉइंट्स डिनोट, पॉइंट्स हम यहाँ पे डिनोट, आप जानते हैं कौन कौन से क्या क्या पॉइंट है। प्रोपोर्शनल लिमिट है, इलास्टिक लिमिट है, अपर यील्ड पॉइंट है, लोअर यील्ड पॉइंट है, और ये आपका क्या है, यूटीएम है, यूटीएस है, ultimate tensile stress fracture point, ultimate tensile point, fracture point, ये सारे पॉइंट्स हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, इंपॉर्टेंट बात जो ये है बेटा कि अगर आप कोई और कर्व बनाओगे तो इतने ज़्यादा पॉइंट्स का मतलब है, जितने ज़्यादा किसी भी कर्व पे जितने ज़्यादा पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं, इसका मतलब वो कर्व आपको उतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन, इसका मतलब है सबसे ज़्यादा कर्व हम, सबसे ज़्यादा जो पॉइंट्स हमें दिखते हैं, सबसे जो डिटेल्ड हमारा कर्व होता है वो माइल्ड स्टील के लिए होता है बच्चों। किसके लिए होता है? माइल्ड स्टील। सबसे डिटेल जो हमारा कर्व बनता है ये बनता है माइल्ड स्टील। और डिटेल्ड का मतलब क्या है कि यहाँ इस कर्व से हमें मैक्सिमम इंफॉर्मेशन, मैक्सिमम। इसलिए जब भी हमें पूछा जाता है कि stress strain curve बनाएं तो हम हमेशा माइल्ड स्टील के लिए बनाते हैं, because the stress strain curve for mild steel gives us the maximum information. Clear है? चलिए अभी मैं कुछ और कर्व बनाऊंगा आपके लिए, जहां पे हम देखेंगे कि किस तरह के हमारे पास और कर्व होते हैं कि जहां हमें पता चलता है कि हमें कौन कौन सी इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं, वो भी पता लगेगा। सबसे पहले हम इसे यहाँ पे इसको इवेल्युएट करते हैं कि इसमें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें क्या क्या के लिए सबसे दो मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ। एक मैंने बोला लीनियर, थोड़ा सा सब्र रखना बच्चों, मजा आ जाएगा आज के लेक्चर, ठीक है। लीनियर बोला, एक मैंने बोला प्रोपोर्शनल। क्या डिफरेंस है भाई दोनों में? लीनियर और प्रोपोर्शनल में क्या difference, what is the difference, क्या किसी को पता है? देखते हैं क्या डिफरेंस है। देखो बेटा, मैं कुछ कर्व बना रहा हूं आपके लिए, ऐसा कर्व आपके लिए बनाता हूं, ध्यान से देखना क्या कर्व है।
एक कर्व मैंने बनाया, एक कर्व मैंने बनाया। अब इनमें से बताइए कि this is curve A, curve B. आप देखेंगे कि लीनियर का मतलब क्या है भाई? लीनियर का मतलब है कर्व क्या है, स्ट्रेट। इस तरह से स्ट्रेट है भाई, स्ट्रेट इस तरह से कि इक्वल टू क्लियर। कर्व क्या है आपका, स्ट्रेट है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे कि ये कर्व और ये कर्व दोनों के दोनों कर्व स्ट्रेट लग रहे हैं, इसका मतलब कि दोनों के दोनों कर्व आपके क्या है, दोनों दोनों आपके क्या है, लीनियर है। अब बात आती है कि प्रोपोर्शनल किसे कहते हैं। प्रोपोर्शनल, व्हाट इज प्रोपोर्शनल? हम बोलते हैं स्ट्रेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ये बोलते हैं हम। क्या है प्रोपोर्शनल का मतलब? इसके लिए जब हम आगे निकालते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, sigma is equal to E epsilon. मतलब कि एक कर्व ऐसा है कि y is equal to M x, ऐसा एक कर्व है। दूसरा कर्व मेरे पास है y is equal to m x, y is equal to m x, y is equal to m x plus c. ये आपके पास दो कर्व हैं, ठीक है। आप देखेंगे m y is equal to m x कौन सा कर्व है भाई? This is y is equal to m x, this is y is equal to m x plus c. C क्या है भाई? दिस पर्टिकुलर थिंग, ये y is equal to m x है, ये आपका y is equal to m x plus c. Clear है आपको दिख गया। इसका मतलब, मतलब कि अगर कोई भी आपके पास कर्व हो जो इस तरह से आपके पास हो y equal to m x की फॉर्म, दैट इज प्रोपोर्शनल, क्लियर। लेकिन अगर कोई curve y equal to m x plus c terms में आपको दिया हो, दैट इज लीनियर, डेफिनेटली लीनियर है, लेकिन ये प्रोपोर्शनल नहीं। प्रोपोर्शनल का मतलब है जैसे एक्स एक्सिस आपकी थ्री एक्स एक्सिस में इंक्रीमेंट हो रहा है, एक्स एक्सिस जैसे जैसे आपकी इंक्रीज वैसे वैसे वाई एक्सिस आपकी। दूसरी बात कि इस तरह के कर्व में आपका अगर आपके पास प्रोपोर्शनल कर्व वो होगा जिसमें आपका x इक्वल टू जीरो पे y इक्वल टू जीरो, ठीक है। अगर आप यहाँ पे रखेंगे x इक्वल टू जीरो तो y इक्वल टू जीरो मिलेगा डेफिनेटली। यहाँ पे x इक्वल टू जीरो रखेंगे y इक्वल टू आपको x इक्वल टू अगर यहाँ पे रखेंगे कर्व में y इक्वल टू आपको क्या मिलेगा, c। का मतलब ये जो कर्व है दिस इज नॉट प्रोपोर्शनल, ये कर्व आपका प्रोपोर्शनल नहीं, क्लियर है। This is linear but not proportional, ठीक है। तो प्रोपोर्शनल कौन सा कर्व होगा, ये वाला। इसका मतलब है कि प्रोपोर्शनल वो कर्व होगा जो क्या होगा, जो आपका क्या होगा, ओरिजिनेट फ्रॉम ओरिजिन, मतलब आपका ये जो है ओरिजिन ये है, यहां से जो कर्व आपका ओरिजिनेट होगा that will be your proportional curve. Clear है? लीनियर दोनों है लेकिन प्रोपोर्शनल सिर्फ बी कर्व है, क्योंकि ये कहां से है, ओरिजिन से आपका ओरिजिनेट हो रहा है, ओरिजिन से, ठीक है। इसलिए एक्स इक्वल टू जीरो पे वाई इक्वल टू जीरो होगा, एक्स जैसे जैसे बढ़ाएंगे वाई वैसे वैसे बढ़ाएंगे, ठीक। लेकिन क्या है, अगर हम इस कर्व की बात करें तो एक्स इक्वल टू जीरो पे वाई इक्वल टू सी आपका है, एक्स इक्वल टू जीरो पे वाई इक्वल टू कितने आपका, सी आपका है, वाई इक्वल टू, ठीक है। और अब इसके बाद ये बढ़ेगा, ठीक है। तो ये लीनियर हो गया, ये आपका प्रोपोर्शनल, मतलब लीनियर तो दोनों है, this particular, particular is curve is proportional, क्या है ये पर्टिकुलर कर्व आपका प्रोपोर्शनल है, लीनियर के साथ क्या है प्रोपोर्शनल। क्लियर है? समझ आ गए लीनियर और प्रोपोर्शनल क्या अंतर है। अब आइए, तो अब क्या बात है कि ये कर्व हमारा हो रहा है ओरिजिन से। अब क्योंकि ओरिजिन से हो रहा है, ठीक है, तो जहां तक ये स्ट्रेट लाइन, जहां तक ये ल-, ये जो है स्ट्रेट होगा, आपको हो सकता है यहां से थोड़ा कर्व दिखे, लेकिन इसको मैं स्ट्रेट बनाना चाह रहा था लेकिन बना नहीं, ठीक है। आप यहां से यहां तक इसको स्ट्रेट मानिए, ठीक। अगर ये यहां से यहां तक स्ट्रेट है, इसका मतलब है कि up to point P, up to point P stress strain diagram के लिए जो है क्या है, stress is directly proportional to strain, proportional, ठीक है, प्रोपोर्शनल रिलेशन है ना कि लीनियर। लीनियर तो है ही, प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल में लीनियर तो होता ही, ठीक है। प्रोपोर्शनल रिलेशन है किसके बीच में, दोनों के, मतलब लीनियर के अंदर होता है प्रोपोर्शनल, लीनियर है प्रोपोर्शनल भी है, ठीक है। ये क्या है, ओ पॉइंट से पी पॉइंट तक आपका क्या है, स्ट्रेस आपका स्ट्रेन के डायरेक्टली क्लियर। पी पॉइंट को आप बोलते हैं प्रोपोर्शनैलिटी, क्या बोलते हैं पी पॉइंट को, पी पॉइंट आपका हो गया बच्चों प्रोपोर्शनैलिटी, ठीक है, प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट आपका हो गया। अब उसके बाद आता है मतलब कि इस पॉइंट तक, इस पॉइंट तक, up to point, up to this point, इस आपका क्या है पॉइंट तक आपका क्या है पॉइंट तक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इसके बाद आता है पॉइंट ई। पॉइंट ई क्या होता है बेटा, पॉइंट ई आपका होता है इलास्टिक लिमिट, ये बोलता है इलास्टिक लिमिट। इसका क्या मतलब है भाई, ये क्या वाला है इलास्टिक लिमिट? इलास्टिक लिमिट का मतलब है कि अगर आप ई पॉइंट तक किसी मटेरियल, किसी मटेरियल को क्या करते हैं, लोडिंग करते हैं, उसके बाद अनलोड करते हैं, तो वो अपनी ओरिजिनल शेप ले लेगा, पूरी की पूरी ओरिजिनल, ठीक। इलास्टिक लिमिट का मतलब है कि यहाँ तक ये इलास्टिक का मतलब कि ये क्या है, अगर वहाँ तक आप अन-, क्या लोड करोगे फिर अनलोड करते हो तो ये अपने ओरिजिनल शेप में आपका आ जाएगा। मतलब इस पॉइंट तक अगर आप क्या करेंगे, इसको लोड करोगे फिर अनलोड करोगे तो आपका क्या होगा बच्चों, इस पॉइंट के तक अगर आप ऐसा करते हैं, इस पॉइंट तक, पॉइंट पे अगर आप इस तरह से जाते हैं रिवर्स डायरेक्शन में आप डायरेक्ट वहीं, क्लियर। अब इलास्टिक लिमिट के बाद क्या होता है, आफ्टर इलास्टिक, लिमिट के बाद आपका क्या होता है, इस लिमिट के बाद आपका क्या होता है बच्चों, के बाद आपका क्या होता है यहाँ पे permanent plastic deformation, plastic deformation point के बाद आपका प्लास्टिक। अब आप देखेंगे कि बहुत सारे मटेरियल के लिए पी और ई लगभग आइडेंटिकल, बहुत पास होते हैं और ई, इसलिए अच्छा यहाँ पे इंपॉर्टेंट एक और बात थी कि आप कहेंगे कि जहाँ पे भी, जहाँ पे भी आपको प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट, वहाँ पे आपको सीधा है Hooke's law valid. Hooke's law जो है वहाँ पे आपको लगेगा अप टू प्रोपोर्शनल लिमिट तक हुक्स लॉ आपका लगता है, ठीक है। हालांकि इलास्टिक लिमिट तक ही इलास्टिक, लेकिन हुक्स लॉ मतलब क्या है, इलास्टिक लिमिट तक भी ये कई क्या रहता है, प्रोपोर्शनल ही रहता है कई बार, लेकिन कई बार आपका कर्व भी रहता है। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि प्रोपोर्शनल लिमिट तक आपका हुक्स लॉ वैलिड होगा, कभी-कभी आपका इलास्टिक लिमिट तक वैलिड होता है, लेकिन जब तक आपके पास ऑप्शन में प्रोपोर्शनल लिमिट, आप बिल्कुल प्रोपोर्शनल लिमिट तक ही करेंगे, क्योंकि एक्चुअल में वैलिड है जो रिलेशन है, जो आपका प्रोपोर्शनल रिलेशन ये रिलेशन है तो यहीं तक वैलिड होता है। क्लियर है। लास्ट यहाँ से आगे आपका कर्व भी हो सकता है, ठीक है, कर्व भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता। अब यहाँ पे आता है यील्ड पॉइंट, ये है बेटा अपर यील्ड पॉइंट, ये है लोअर यील्ड पॉइंट। क्या है भाई ये वाला अपर यील्ड पॉइंट? भाई अपर यील्ड पॉइंट और लोअर यील्ड पॉइंट क्या है? अपर यील्ड पॉइंट वो यील्ड पॉइंट है जिस, कैसे डिफाइन, कैसे पता चलेगा कि कौन सा अपर यील्ड पॉइंट, जब आपका क्या है सडनली आपका क्या है रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाए, ठीक, आप मतलब सडनली मटेरियल ने रेजिस्ट करना कम कर दिया, यहाँ पे क्या हो गया सडनली आपका रेजिस्टेंस आपका क्या हो गया बच्चों, यहाँ पे रेजिस्टेंस सडन सडनली आपका क्या हो गया रेजिस्टेंस, क्लियर है, रेजिस्टेंस आपका सडनली डिक्रीज हो गया, इसलिए आपका आपका क्या हो गया, ठीक। लेकिन उसके बाद एक पॉइंट फिर से आता है जिसको हम लोअर यील्ड पॉइंट होते हैं। उस पॉइंट को हम कैसे डिफाइन करेंगे कि उस पॉइंट के बाद जो है आपका जो रेजिस्टेंस है वो डिक्रीज नहीं होता, या तो रेजिस्टेंस आपका कांस्टेंट रहता है और उसके बाद क्या होता है आपका बढ़ना शुरू हो जाता है। और कभी-कभी आपका जो कर्व होता है बच्चों यहाँ से डायरेक्ट होता है, कभी-कभी आपका जो कर्व होता है वो यहाँ से आपका डायरेक्ट भी, क्लियर, कभी-कभी आपको जो कर्व मिलेगा वो इस तरह से भी मिलेगा, इस तरह से भी कर्व। का मतलब है इस पॉइंट के बाद या तो ये डायरेक्ट उठेगा, रहेगा यहाँ से नीचे गिरेगा। चलिए अब आते हैं नई बात पे एक और, ठीक। अब मुद्दा ये है कि भैया आप यील्ड पॉइंट, यील्ड पॉइंट कहाँ पे लेते हैं, at which point we take yield. ये जो यील्ड पॉइंट है हम इसके corresponding, this is sigma Y, it is called yield strength of the yield point. क्यों लेते हैं भाई? सबसे पहली बात है कि यील्डिंग का मतलब क्या है भाई? यील्डिंग का मतलब है upper yield point, lower yield point, मतलब यील्डिंग का मतलब है कि अब आपका परमानेंट डिफॉर्मेशन हो चुका है। यील्डिंग का मतलब होता है परमानेंट डिफॉर्मेशन, इसको परमानेंट सेट भी कहते हैं, permanent set, S E permanent set.
अच्छा, लोअर यील्ड पॉइंट का क्या मतलब हो गया? लोअर यील्ड पॉइंट का मतलब है जहाँ से आपका रेजिस्टेंस अब डिक्रीज, और यील्ड पॉइंट्स में सडन डिक्रीज होगा आपका रेजिस्टेंस, लेकिन इसके बाद आपका डिक्रीज। अब क्या हुआ, पॉइंट को हम बोलते हैं यील्ड स्ट्रेंथ। और को क्यों नहीं बोलते बेटा? इसका कारण ये है बेटा कि जो आपका इलास्टिक पॉइंट होता है, आपका इलास्टिक पॉइंट होता है, ये दिस पॉइंट जो आपको इलास्टिक पॉइंट होता है, ये लगभग लगभग यील्ड पॉइंट के आसपास ही होता है, मतलब यील्ड पॉइंट स्ट्रेस के आसपास ही इसकी वैल्यू होती है, इलास्टिक पॉइंट, ठीक है। इसीलिए हम हमेशा क्या करते हैं कि क्योंकि इसकी वैल्यू हमेशा इलास्टिक पॉइंट के आसपास होती है, इसलिए हम यील्ड स्ट्रेंथ क्या लेते हैं, इस यील्ड स्ट्रेंथ क्या लेते हैं हम, लोअर यील्ड पॉइंट पे लेते हैं, क्योंकि इस लोअर यील्ड पॉइंट पे जो स्ट्रेस है उस करस्पॉन्डिंग आपका, आपका स्ट्रेस, इसलिए हम क्या करते हैं, लोअर यील्ड स्ट्रेस आपका लोअर। इसके बाद अगर ये ग्राफ अगर आपका, अगर ये ग्राफ आपका सीधा जा रहा है, अगर मैं कहूँ कि ये सीधा जा रहा है तो बोलते हैं, वैसे यहाँ तक ये जो जोन आपका बनता है दिस इज प्लास्टिक जोन, तो हम प्लास्टिक जोन कहते हैं, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन, प्लास्टिक जोन कहते हैं। लेकिन अगर ये सीधा जा रहा है, अगर ये सीधा जा रहा है उसको क्या कहेंगे, परफेक्टली प्लास्टिक, परफेक्टली प्लास्टिक। यहाँ पे मटेरियल परफेक्ट प्लास्टिक बिहेवियर आपको शो कर रहा है अगर ये सीधा जा रहा है, लेकिन अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके जा रहा है तो हम बोलेंगे प्लास्टिक जोन, ठीक है। अब इस पॉइंट के बाद क्या आ रहा है आपका, प्लास्टिक जोन हो गया आपका। यहाँ तक क्या था, इलास्टिक जोन था, ये आपका था, ये पूरा आपका क्या था, इलास्टिक जोन दिखा देते हैं आप। ये जो आपका पूरा था ये जोन आपका है, बस आपका इलास्टिक जोन। कौन सा जोन है भाई, इलास्टिक जोन। ये पूरा आपका क्या है, इलास्टिक जोन, ये इलास्टिक जोन है। ये आपका क्या आ गया, प्लास्टिक जोन है। यहाँ से आपकी ये यील्डिंग है, यील्डिंग, यील्डिंग हो रही है यहाँ पे, ठीक है। अब इस पॉइंट के बाद क्या है, इसके बाद क्या हो रहा है यहाँ पे, इस पॉइंट के बाद क्या होता है, सडनली जो रेजिस्टेंस होता है यहाँ पे आपका क्या है, रेजिस्टेंस सडनली डिक्रीज हुआ, फिर क्या रहा, ये नहीं रहा, इससे ज़्यादा नहीं गिरा, लेकिन अब सडनली क्या है, रेजिस्टेंस इंक्रीज होना, ठीक है। मतलब क्या हुआ, ये सारा जो सडनली क्या हो रहा है, जो डिक्रीज हुआ वो बॉन्डिंग का एकदम, जब प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आपका शुरू हो रहा है तो एकदम से बॉन्डिंग टूटती है, ठीक है। इसके कारण रेजिस्टेंस जो है सडनली डिक्रीज हो जाती है। भाई जितनी ज़्यादा बॉन्डिंग होगी उतना अच्छा वो रजिस्ट कर पाएंगे, ठीक। बॉन्डिंग सडनली टूट जाती है, लेकिन कुछ डिफॉर्मेशन के बाद क्या है, ये सारे जो इसके मॉलिक्यूल्स हैं ये इंटेंगल होने शुरू हो जाते हैं। इंटेंगल का मतलब है कि फिर से ये बॉन्ड बनाने शुरू कर देते हैं कि भाई ज़्यादा डिफॉर्मेशन हो रहा है, फटाफट क्या कर लो, आपस में बॉन्ड बना लो, ठीक। जैसे ये बॉन्डिंग इंटेंगल होना शुरू हो जाता है, इंटेंगल उसके बाद होता है इंटेंगल, वहां पे क्या होता है आपका, फिर क्या होता है यहां से आपका जो है इंक्रीज होना, रेजिस्टेंस जो है वो इंक्रीज होना शुरू हो जाता है। मतलब है कि फर्दर यहां से फर्दर डिफॉर्मेशन में आपको जो क्या है, आपको लोड और लगाना पड़ेगा। क्लियर, लोड आपको और लगाना पड़ेगा क्योंकि रेजिस्टेंस मटेरियल का इंक्रीज हो गया। That's why this region is called strain hardening. क्या बोलते हैं बच्चों इसको, इस रीजन को बोलते हैं बच्चों दिस रीजन अप टू, ये है स्ट्रेन हार्डनिंग का रीजन, स्ट्रेन हार्डनिंग, ये रीजन हो गया स्ट्रेन हार्डनिंग, जहां पे क्या होता है आपका स्ट्रेंथ या आपके जो मटेरियल स्ट्रेंथ इंक्रीज होना शुरू हो जाती है, या मटेरियल की क्या हो जाती है, मटेरियल की मटेरियल रजिस्ट करना शुरू कर देता है, ठीक है। तो स्ट्रेन हार्डनिंग रीजन है, ये आपका होता है पॉइंट अल्टीमेट, ये क्या होता है अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस का पॉइंट होता है, अल्टीमेट पॉइंट जिसे हम कहते हैं, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेस कहते हैं, टू टी एस का पॉइंट होता है, ठीक है। इस पॉइंट के बाद क्या होता है आपका, यहाँ से यहाँ तक का जो रीजन होता है कॉल्ड नेकिंग। क्या कहते हैं इसको, नेकिंग आपका कहते हैं। नेकिंग में क्या होता है कि अब जो है यहाँ से ये फिर से क्या करता है, रजिस्ट करना, ठीक है। रजिस्ट करना मतलब यहाँ से आप देख सकते हैं कि फ्लो हो रहा है और यहाँ पे सीधा फ्रैक्चर हो गया, फ्रैक्चर पॉइंट, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है भाई, इतनी चीज़ें तो हमने जान ली कि अलग अलग पॉइंट क्या है, proportional limit, elastic limit, upper yield point, lower yield point, ठीक है, और ये स्ट्रेन हार्ड, ये यूटीएस है, ये स्ट्रेन हार्डनिंग यूटीएस है, फ्रैक्चर पॉइंट है, ठीक है। ये आपकी इलास्टिक, इलास्टिक रीजन है, ये प्लास्टिक रीजन है पूरा का पूरा, या आपका स्ट्रेन हार्डनिंग है, ये नेकिंग करें, क्लियर। ये सारे रीजन हमने देखे, ठीक। अब आते हैं कौन सा क्वेश्चन हमारा, high yield strength taken as, ये आपका क्लियर हो गया पहला, दूसरा आपका क्लियर हो गया, ठीक है। अब आता है how to calculate yield strength, को भी देखेंगे। वाई वी ऑलवेज इंजीनियरिंग, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, does yield why always draw mild steel के लिए ड्रॉ कर क्यों करते हैं, ये हमारा हो गया। अब बात करते हैं कि क्या है वाई ऑलवेज ड्रॉ इंजीनियरिंग। अब बात करते हैं कि भाई ये कर्व तो आपने बना दिया, अब जब बात हो रही है कि इंजीनियरिंग स्ट्रेस स्ट्रेन तो ये है, ये इंजीनियरिंग स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है बच्चों, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि ट्रू स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व क्या होगा, what is true stress strain curve, true stress strain curve क्या होता है देखते हैं। सबसे पहले हम इसी को ड्रॉ करते हैं, मैं दोनों के दोनों हम क्या है ड्रॉ कर देते हैं। आपका क्या हुआ, इस तरह से आपका हुआ, लेकिन ये इंजीनियरिंग स्ट्रेस स्ट्रेन, अब ये कर्व है इंजीनियरिंग स्ट्रेस, लेकिन अगर मैं इसी पे ट्रू स्ट्रेस स्ट्रेन के लिए कर्व बनाऊं बच्चों, वो कुछ तरह से बनेगा, वो कुछ बनेगा यहां से उठ आपका कर्व।
इस तरह आपका ये आपका बनता है ट्रू कर्व। यह है बच्चों इंजीनियरिंग जो अभी तक हमने देखा वो हमने देखा इंजीनियरिंग कर्व, इंजीनियरिंग देख लिया, अब हम ट्रू पे आ रखे हैं, ठीक है। अब इंजीनियरिंग और ट्रू में क्या डिफरेंस है भाई, देखना है इंजीनियरिंग और ट्रू में क्या डिफरेंस है। देखिए आपका क्या होता है कि यहाँ तक तो आपका लगभग सेम, कई बार हम ग्राफ को ऐसा ना बना, ग्राफ को कई बार हम कैसे वहाँ पे आपको इस तरह से भी मिलेगा, ग्राफ ये होता है और ये, ये आपका क्या है, ये कर्व आपका है स्ट्रेस स्ट्रेन, और इसी पे अगर मैं बनाऊं तो क्या होगा आपका, क्लियर। तो इस तरह से भी कर्व बनता है। इस तरह यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन है बताने वाला हूँ आपको, तो आप ध्यान से। अब बात आती है कि भैया ठीक है आपने ये बोला यहाँ से ये उठना कोई दिक्कत नहीं है। अब मुद्दा ये है कि भैया कि ट्रू स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में क्या दिखा रहा है, ट्रू ट्रू स्ट्रेस और ट्रू स्ट्रेन क्या होता है, व्हाट इज ट्रू और व्हाट इज ट्रू। आप जानते हैं कि जो ट्रू स्ट्रेस होता है वो आपका क्या होता है, लोड फोर्स बता दिया मैंने, ठीक, पर यूनिट एरिया। लेकिन ये एरिया जो है बच्चों, ये एरिया आपका कौन, ये एरिया आपका होना चाहिए इंस्टेंटेनियस, मतलब उस पर्टिकुलर टाइम पे जो आपका क्रॉस सेक्शन एरिया है वो एरिया अगर आप डिवाइड करते हैं रजिस्टिंग, तब आपका ट्रू। सिमिलरली आपका ट्रू स्ट्रेन भी इसी तरह से आता है। ट्रू स्ट्रेन कैसे आएगा, आएगा एप्सिलॉन टी इक्वल टू आएगा आपका डेल्टा एल अपॉन एल, कौन सा, इंस्टेंटेनियस है बच्चों। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो इंजीनियरिंग कर्व है उसमें हम इंस्टेंटेनियस एरिया एंड लेते हैं, तब जाके हमारा true stress, true sorry true stress strain curve की बात करें, ट्रू स्ट्रेस और ट्रू स्ट्रेन आपका कर्व बनता है जब हम इंस्टेंटेनियस एरिया को लेते हैं। इंजीनियरिंग में क्या लेते हैं भाई, इंजीनियरिंग में क्या लेते हैं, MECHANICAL लेते हैं इंजीनियरिंग, तो मत बोल देना। इंजीनियरिंग में क्या लेते हैं, इंजीनियरिंग में अगर हम बात करें, इंजीनियरिंग कर्व में क्या होता है, हाँ एक ही अगर मैं बात करूँ, that is resisting force per unit area, ये ओरिजिनल एरिया होता है ओ से डिनोट, और एप्सिलॉन ई क्या होता है आपका engineering strain change in length upon original length. यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं आप, यहाँ पे इंजीनियरिंग स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व में ओरिजिनल एरिया ओरिजिनल लेंथ लिया जाता है, लेकिन ट्रू में इंस्टेंटेनियस पिक्चर ली जाती है। अब आप कहेंगे सर अगर इंस्टेंटेनियस पिक्चर बता रहा है ट्रू स्ट्रेस कर्व, इसका मतलब कि ये ट्रू है, ठीक, तो हम ये ड्रॉ क्यों नहीं करते, इंजीनियरिंग स्ट्रेस कर्व ही क्यों करते हैं भाई? जब ये us true, if it is showing us instantaneous picture, then why we do not draw this diagram, why we always draw engineering? बढ़िया क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन पूछ। तो देखते हैं ऐसा क्यों है। सबसे पहले मैं बता दूं बच्चों, थोड़ा ध्यान से देखना है आपका जो भी हमारा चलने वाला आगे फर्दर, तो थोड़ा ध्यान से देखना बेटा। देखिए अप टू पॉइंट यूटीएस ये वाला इन टर्म्स में है, यूटीएस टर्म्स में आपका ये वाला इंजीनियरिंग के ऊपर वाला। इससे पहले मैं एक चीज़ और डिस्कस कर लेता हूँ, थोड़ा सा हल्का सा इंपॉर्टेंट जो एक और बात, आप कहेंगे कि स्ट्रेस आपने देखा, ठीक है, स्ट्रेस आपने सारा देखा। अब बात आती है कि यील्ड स्ट्रेस जो होता है हमारा, हम इसको यील्ड स्ट्रेंथ भी कहते हैं। स्ट्रेस और स्ट्रेंथ में क्या डिफरेंस है बेटा? स्ट्रेस की वो वैल्यू, एक स्ट्रेस तो हर पॉइंट पे, लेकिन इस हर पॉइंट को हम वो वैल्यू जहां जिसके बाद, जिसके बाद फेलियर शुरू हो जाता है, that is called the value stress beyond which the failure starts is called. अगर हमने यील्ड स्ट्रेंथ कहा है तो यहाँ पे क्या फेलियर हो रहा है बेटा? यहाँ पे यील्डिंग हो रही है, परमानेंट डिफॉर्मेशन हो रहा है, क्लियर है? इसलिए हमने कहा कि this is the strength of the material and yield strength को हम डिजाइन स्ट्रेंथ भी कहते हैं बेटा। डिजाइन स्ट्रेंथ भी हम इसी को कहते हैं। जब स्ट्रक्चरल जो इंजीनियर होते हैं वो इसी स्ट्रेंथ के बेस पे आपका क्या करते हैं, डिजाइन करते हैं, ठीक है। अब यूटीएम क्या है भाई? यूटीएम भी क्या है, एक स्ट्रेस की पर्टिकुलर वैल्यू है, लेकिन because beyond this value necking start and material, देखो फेल होना दो तरीके से होता है, एक तो डक्टाइल मटेरियल, एक तो यील्डिंग, परमानेंट डिफॉर्मेशन आ गया तो ऑब्वियस है डायमेंशन चेंज हो गए तो हमारे किसी काम का नहीं रहा, परमानेंटली डायमेंशन चेंज। लेकिन अगर हम कहूँ कोई परमानेंटली डायमेंशन चेंज नहीं हुई आपकी मटेरियल की, स्पेसिमेन की परमानेंटली डायमेंशन चेंज आपके पास, अ, मटेरियल है, ठीक है, लेकिन आपको उसको ब्रेक करना है। ब्रेक करने के लिए क्या है, आपको यूटीएस से बियॉन्ड जाना पड़ेगा, क्लियर है? यूटीएस तक आपको आना ही पड़ेगा, तभी आपका नेकिंग होगा। तो यूटीएस क्या है, ultimate tensile strength, this is the strength beyond which material will क्या ब्रेक, नॉट फेल, ब्रेक, टूट ही जाएगा पूरा। यहाँ पे फेल हो रहा है मतलब यील्डिंग हो रही है, यहाँ पे क्या है ब्रेक हो जाएगा, मतलब इसके बाद जो है ब्रेक हो जाएगा, फ्रैक्चर, यहाँ पे फ्रैक्चर, ठीक है। तो ये स्ट्रेंथ और स्ट्रेस के बीच आपका अंतर। अब हम वो भी बात करेंगे अभी कि तरह से, पहले इसको देख लेते हैं अब, ठीक है, इसको देख लेते हैं इसमें क्या था हमारे पास जो हम डिस्कस। देखिए बच्चों, ये ग्राफ पूरी आपको बिल्कुल सही पिक्चर देता है, ट्रू पिक्चर देता है, true stress strain curve, but in the region of necking, जो रीजन में, ये जो रीजन है आपका नेकिंग, इस रीजन में, इस रीजन में आपको ट्रू कैसे, इस रीजन में नेकिंग के जो रीजन is necking का रीजन, नेकिंग क्या है, नेकिंग का रीजन होता है। इस रीजन में ये ट्रू पिक्चर आपको नहीं देता, कैसे समझिए। आपका क्या होता है, स्ट्रेस आपका होता है, ट्रू क्या होता है आपका जो होता है वो क्या होता है बेटा, तो आपका फोर्स पर यूनिट। आप जानते हैं इंस्टेंटेनियस एरिया क्या हो रहा है आपका, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ से अब मटेरियल सीधा फ्लो कर रहा है, क्यों? क्योंकि आपका जो है स्ट्रेस इंक्रीज हो रहा है, लेकिन क्या है आपका लगातार क्या हो रहा है, यहाँ से, यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ से आपको ये दिख रहा होगा इस कर्व से कि आपका क्या है, ऑब्वियस है क्योंकि नेकिंग रीजन आपका है, इससे भी देखेंगे, इससे भी, इससे हमें क्या है नेकिंग रीजन में आपका क्या होता है कि मटेरियल बल अब उसके बाद बस क्या है बिल्कुल फ्लो करना शुरू हो जाता है आपका, कुछ तरह का इस तरह से आपका ये बस टूट तरह से आपका कुछ बनना शुरू हो जाता है, बिल्कुल टूटने वाला। मतलब है यहाँ पे जो एरिया आपका इंस्टेंट क्या है डिक्रीज हो रहा है, अब डिक्रीज हो रहा है, लेकिन इन दिस रीजन आपका फोर्स रेजिस्टिंग फोर्स चेंज नहीं होता है, इट डज नॉट डिक्रीज, सिर्फ आपका एरिया आपका डिक्रीज होता है। इस एरिया डिक्रीज होने के आपका ट्रू कर्व में आपको जो वैल्यू दिख रही है ये वैल्यू आपकी क्या है, increase. This value is because this particular area is decreasing. Clear है? इसका मतलब है कि ये, ये कर्व हमें क्या दिखा रहा है, ये कर्व हमें ये दिखा रहा है कि हाँ इसके बाद आपका क्या है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। इसका मतलब है आपके मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, मतलब मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, उसकी जो रजिस्ट करने की क्षमता थी वो इंक्रीज हो गई है, वो और और रजिस्ट कर रहा है। जैसे यहाँ पे हमने बोला कि क्या है अब बढ़ रहा है, मतलब हमने बोला कि रजिस्टिंग फोर्स आपका बढ़ रहा है, रजिस्ट करना और बढ़ रहा है, उसका मतलब स्ट्रेंथ इसकी बढ़ रही है। तभी हम कहते हैं स्ट्रेन हार्डनिंग में स्ट्रेंथ आपकी बढ़ती है मटेरियल। क्लियर? लेकिन यहाँ पे क्या है, इसमें आपका क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पे आपको कर्व दिखा रहा है कि स्ट्रेंथ इंक्रीज, लेकिन हमने देखा कि स्ट्रेंथ इंक्रीज नहीं हो रही है definitely, but that is due to the decrease in area, not due to the increase. यहाँ पे आपका इंक्रीज नहीं हो रहा है, आपका एरिया डिक्रीज हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे ये कर्व आपका ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। That's why this curve does not give you the true picture in the necking region, that's why we does not follow true. Clear हो गई बात? चलिए ठीक है। इवन आप ये कह सकते हैं रेजिस्टिंग फोर्स इसका क्या है, इवन डिक्रीज हो रहा है, क्या हो रहा है आपका डिक्रीज हो रहा है, लेकिन इंक्रीज नहीं हो रहा है, क्योंकि जहाँ से नेकिंग शुरू होती है वहाँ से मतलब उसने दम तोड़ दिया मटेरियल ने। अब अब मटेरियल बोला भाई हम अब हम क्या है, अब हम रजिस्टर नहीं, ठीक, इसलिए वहाँ पे क्या है फ्लो टाइप का सीधा हो जा रहा है और सारा का आपका क्या है ब्रेक हो जाएगा, नेकिंग इस तरह का आपका।
आप जानते हैं, आपको कई बार पिक्चर्स भी दिखाइए, इस तरह से आपका ये चलता है यहाँ पे। अब मुद्दा आता है कि how to calculate yield stress, yield strength for the material for which there is no clearly defined. एक ये है और क्या है, ये आपका क्लियर हो चुका है, ठीक है। डज यील्ड पॉइंट, दो क्वेश्चन आपके और रहे हुए हैं। अब हम बात करते हैं यील्ड पॉइंट के लिए। सबसे पहले क्या ब्रिटल मटेरियल में यील्ड पॉइंट आपका होता है? क्या आपका ब्रिटल मटेरियल में यील्ड पॉइंट होता है? क्या आपका ब्रिटल के लिए बाद में देखते हैं, पहले देखते हैं अगर हमें यील्ड पॉइंट निकालना है, ठीक है, कोई मैंने बोला, मैंने लिया एल्यूमिनियम, ठीक, एल्यूमिनियम के लिए कर्व कुछ इस ये बनता है आपका एल्यूमिनियम के लिए बेटा, ये है एल्यूमिनियम। अब एल्यूमिनियम के लिए कर्व है स्ट्रेस वर्सेस स्ट्रेन का कर्व आपका। अब आप यहाँ पे देखेंगे आपको क्या, आपको कहीं पे यील्ड पॉइंट दिख रहा है, कैसे बताएंगे यील्ड पॉइंट कौन सा है? वहाँ पे तो भाई हमें क्लियरली दिख रहा था यील्ड पॉइंट, ठीक है, वहाँ से क्या हो रहा था आपका रेजिस्टेंस क्या है, वहाँ से चेंज हो रहा था, रेजिस्टेंस सडनली गिर रहा था तो अपर यील्ड पॉइंट, और वहाँ से क्या है कांस्टेंट है, उसके बाद बढ़ रहा था तो वो लोअर यील्ड पॉइंट। यहाँ पे आपको दिख रहा है, इसका मतलब यील्ड पॉइंट आपको क्लियरली डिफाइंड यहाँ पे नहीं है। इस तरह के केस में हम क्या करते हैं, जहाँ पे आपको क्लियरली डिफाइंड यील्ड पॉइंट आपके पास नहीं है, इस तरह के केस में हम क्या करते हैं बच्चों, ध्यान से देखिए, हम एक काम करते हैं, यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ से एक पॉइंट लेते हैं जो कि क्या है, यहाँ से क्या है 0.2% ऑफ सेट पे है, यहाँ से 0.2% ऑफ पॉइंट लेते हैं, ठीक है, जो मतलब आपका जो स्ट्रेन की वैल्यू है ये है 0.2%, और अगर एब्सोल्यूट टर्म में हम स्ट्रेन, स्ट्रेन बोले तो दिस विल बी 0.00, क्लियर है, ये एब्सोल्यूट है, दिस इज इन परसेंट 0.2%, क्लियर है। अब हमने क्या करना है, हमने ये जो लाइन थी, जो लाइन आपकी दिख रही है ये वाली, इस लाइन के, लाइन का पैरेलल हमें लाइन खींची, यहाँ से हमें लाइन के पैरेलल एक लाइन खींची। अब ये दोनों के लाइन है, अभी पैरेलल आपको इतनी क्लियरली दिखनी होगी। अब ये जो दोनों लाइंस हैं ये एक दूसरे के पैरेलल होनी, मतलब ये जो थीटा है शुड बी, ये दोनों के लिए थीटा सेम है। 0.2% पे 0.2% स्ट्रेन के 0.2% से हम क्या करेंगे, इसके पैरेलल एक लाइन खींचेंगे। वो लाइन जहां पे इसको कट करेगी इस कर्व को, वो उस, उस कर्व के, कर्व के करस्पॉन्डिंग जो भी आपकी स्ट्रेस होगी दैट विल बी क्लियर है। इस मेथड को बोलते हैं बेटा ऑफसेट। क्या बोलते हैं मेथड को? बोलते हैं ऑफसेट, बोलते हैं ऑफसेट, बोलते हैं offset method. ऑफसेट मेथड से हम उन मटेरियल्स के लिए यील्ड स्ट्रेंथ निकालते हैं जिन मटेरियल के में क्या है, जिन मटेरियल के लिए आपको क्लियरली डिफाइंड यील्ड पॉइंट नहीं मिलता है, उनके लिए हमें ऑफसेट मेथड है यील्ड स्ट्रेंथ। क्लियर है, जैसे एल्यूमिनियम। अब, अब बात आती है क्या ये, क्या ये मेथड आपका ब्रिटल डक्टाइल किस पे होता है, सिर्फ डक्टाइल मटेरियल के लिए वैलिड है। तो भाई ओनली, ओनली डक्टाइल। क्यों का रीजन है, देखिए देखिए क्या होता है, अगर मैं ब्रिटल मटेरियल की बात करूं, माइल्ड स्टील जो था पहले डक्टाइल था, ब्रिटल मटेरियल के लिए अगर मैं बात करूं, कर्व कुछ तरह का आपका कर्व बनता है ब्रिटल, और यहाँ पे ख़त्म, मुद्दा खत्म, टाटा बाय बाय। ठीक, अगर यहाँ पे मुद्दा खत्म है, टाटा बाय बाय है, इसका मतलब है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको किसी भी तरह का डायरेक्ट यहाँ पे क्या है आपको फ्रैक्चर पॉइंट, इसी को फ्रैक्चर को हम अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ में इसी की आपकी यूटी। क्या यहाँ यील्ड पॉइंट होता है? नहीं होता है, क्योंकि because brittle material yielding does not exist. Brittle material में यील्डिंग नहीं होती, yielding does not occur in brittle material. Brittle material, brittle material में यील्डिंग नहीं होती है, इस वजह से आप क्या है, yield point is not, yield point, yield strength, yield point नहीं, yield strength not define, not define नहीं, डिफाइंड फॉर ब्रिटल मटेरियल, क्योंकि ब्रिटल मटेरियल के लिए यील्ड, यील्डिंग ब्रिटल मटेरियल में यील्डिंग नहीं होती, यील्डिंग आपकी नहीं होती है, मतलब यील्डिंग मतलब परमानेंट डिफॉर्मेशन का परमानेंट नहीं होता है, यील्डिंग नहीं होती, ठीक है, मतलब plastic deformation, plastic deformation brittle materials में नहीं होता है। आप इसको लोड करेंगे और एक टाइम ऐसा आएगा जब ये क्या है, सीधा है फेल हो जाएगा, लेकिन इसमें किसी भी तरह की यील्डिंग नहीं होगी, इसलिए yield strength is not defined for brittle material. Clear? Brittle material एक ही पॉइंट होता है और इसी पॉइंट को हम फ्रैक्चर भी कहते हैं, इसको हम अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ। क्लियर हो गई? ये आपका ब्रिटल मटेरियल। अब देखते हैं कौन सा क्वेश्चन, how to calculate yield strength of the material for which the there is no clearly defined yield point. ये भी हमारा कंप्लीट हो गया क्वेश्चन, ये भी कंप्लीट हो चुका है। Does yield point exist in brittle material, ये भी कंप्लीट हो गया, नो। क्या आंसर आ जाएगा आपका? नो। ठीक है, यहाँ पे क्या मेथड है आपका? ऑफसेट। क्लियर है? तो आई होप कि लगभग सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस कर दिए हैं, बस एक पॉइंट और है वो मैं और डिस्कस कर लेता हूँ आपके साथ। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ और देखना, जब भी हम बात कर रहे हैं जो ये वाला जो होता है आपका, ठीक है, आपको अगर मैं बोलूँ कि रेजिलियंस, मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस और उसकी अगर हम बात करें, ठीक है, लास्ट पॉइंट है तो देख ही लेते हैं। अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे एक पॉइंट है बच्चों, यहाँ पे ये है इलास्टिक लिमिट, ठीक है, up to the elastic limit अगर मैं इस एरिया को बोलूँ, ये एरिया आपका आता है मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस। क्या होता है? मॉडुलस ऑफ रेजिलियंस।
अप टू इलास्टिक लिमिट, ठीक है। लेकिन वहीं अगर मैं लूँ इसको अप टू फ्रैक्चर पॉइंट तक, अगर पूरा एरिया ले लूँ इसका complete area up to fracture point area ले, तो मैं बोलता हूँ modulus of toughness. Modulus of toughness का मतलब है कोई कर्व है जिसके लिए एरिया पूरा का पूरा एरिया, पूरे कर्व के लिए एरिया बहुत ज़्यादा है, तो वो क्या है, टफ मटेरियल है। क्लियर है? इसके लिए इलास्टिक जोन ज़्यादा बड़ा है वो क्या मटेरियल होगा, एरिया इलास्टिक जोन एरिया ज़्यादा बड़ा है वो क्या होगा, दैट मीन्स क्लियर है। ये आपका क्या हो गया, modulus of resilience up to elastic, ठीक है, और अप टू फ्रैक्चर, फ्रैक्चर आपका क्या होता है, मॉडुलस ऑफ टफनेस होता है। मॉडुलस ऑफ टफनेस या मॉडुलस ऑफ ये क्या होता है, strain energy per unit volume, मतलब पर यूनिट वॉल्यूम में कितने स्ट्रेन आपकी स्टोर होगी। अब क्योंकि पर यूनिट वॉल्यूम के सेंस में आपने दिया है, फिर स्पेसिमेन का वॉल्यूम कितना भी रखो उससे हमें फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमें पर यूनिट वॉल्यूम का निकालना है। That is the property of the, that's why the modulus of resilience, modulus of toughness, the property of the material. Clear है? इस तरह से आपके सारी चीजें stress strain curve पे आपकी सारी चीजें डिफाइन हो है बच्चों। चलिए बच्चों, आ, मैं आशा करता हूँ आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, क्रिस्टल क्लियर एकदम। फिर भी अगर एक दो चीज़ें अगर रह गई हो तो शायद हो सकता है आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, अगर एक दो चीज़ें अगर कुछ रह गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, हम इस पर कोई और, और दिन भी एक और छोटी सी वीडियो लाके आपको दे देंगे पूरा प्रॉपर, ठीक है। चलिए, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और sorry for being long session this time, क्योंकि थोड़ा लॉन्ग तो होना ही था, अगर पूरा डिटेल में जानना है तो लॉन्ग होता ही है। चलिए, thank you so much for watching this video. और अगर आप बहुत अच्छे तैयारी करना चाहते हैं, बहुत ही कटिंग एज अगर आप तैयारी अपनी, अपनी तैयारी को धार देना चाहते हैं तो आप हमारे Paid Courses ले सकते हैं, जिसमें राहुल सर और जमाल सर ने बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार तरीके से जो है आपको कंटेंट उन्होंने प्रोवाइड कराया है। चलिए आप जल्दी करिए हमारे चैनल पे, ठीक है। आप makeiteasy live classes app पे जाइए और वहाँ पे आपको बहुत सारे अलग-अलग एग्जाम्स के लिए आपको क्या है सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। इसमें आपको सारी फैसिलिटीज है, साथ ही में आपको आपके जो भी डाउट्स होंगे आप हमें डाउट्स भी अपने भेज सकते हैं, हम हर डाउट का आपको solution. Thank you so much for watching this video.